जिन महिलाओं की पहली बार डिलीवरी होने वाली है, उनके मन में बहुत सारे सवाल चलते हैं कि आखिर डिलीवरी रूम में, लेबर रूम में उनके साथ क्या होता है। साथ ही साथ जब वो पुश कर रही होती हैं नॉर्मल डिलीवरी के लिए तो पुशिंग के टाइम पे महिलाएँ क्या महसूस करती हैं, सब के बारे में ये कंप्लीट video बनाई है। साथ ही साथ मैंने एक और भी चीज़ के बारे में बताया है कि जब अगर आप पुश करते हैं तो आपको किस मेथड से पुश करना चाहिए ताकि जो आपके बच्चे का जो हेड है बहुत जल्दी आ जाए और चंद मिनटों में या फिर कुछ ही देर की आपकी लेबर पेन में ही आपकी डिलीवरी हो जाए। उसके बारे में ये कंप्लीट video है, तो video शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे channel twins my world care पे स्वागत है। तो जैसा मैंने आपको बताया कि पुश करने का सही तरीका क्या होता है या फिर महिलाएं किस तरह का महसूस करती हैं, उसके बारे में मैंने बताया है। तो महिलाएं जब भी उनको लेबर पेन आते हैं, कुछ ऐसे साइन एंड सिम्टम होते हैं जिसके बारे में पर्टिकुलरली मैंने वीडियोस बनाए हैं कि आपको 20 दिन पहले, एक महीने पहले किस तरह का पेन महसूस होता है, तो वो आई बटन पे उस video की लिंक आ रही होगी, तो आप लोग जाके ज़रूर देख लीजिएगा। साथ ही साथ जब अगर आप डिलीवरी रूम में जाते हैं तो आपके साथ होता क्या है कि आपको डॉक्टर एक सिटिंग पोजीशन में आपको वो बैठाती हैं, यानी कि आपको कम्प्लीटली लेटना नहीं है, क्योंकि लेटने पे आपको उतना प्रेशर आपकी नॉर्मल डिलीवरी के लिए नहीं पड़ता है। जबकि अगर आप स्क्वाटिंग के पोजीशन में आते हैं या फिर अगर आपने जैसे आपको अगर पीठ के बल पे भी लिटाया गया है तो आपको थोड़ी सी ऊंचाई रख के यानी कि सिटिंग पोजीशन में बैठाया जाता है। ये जो पोजीशन होती है ये काफ़ी ज़्यादा सेफ पोजीशन है, काफ़ी ईजी पोजीशन होता है ताकि आपके बच्चे का सर जल्दी से जल्दी आपके प्राइवेट पार्ट के थ्रू निकल जाए और जो सर्विक्स का जो माउथ है, जो बच्चेदानी का मुंह है, वो भी टाइम पे खुल जाए, क्योंकि ये पोजीशन आपके लिए बेस्ट होती है। बहुत सारे हॉस्पिटल में ये भी होता है कि जो आपकी जो लेबर का जो सिटिंग जो पोजीशन होता है उसमें कुछ आपको हैंडल्स भी दिए होते हैं जो कि आपकी डिलीवरी को आसान बनाने के लिए वो हैंडल्स भी आपको पुश करने के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं। तो आप समझ पा रहे हैं कि इस तरह की पोजीशन में आपको बैठाया जाता है। और अगर आपकी डॉक्टर्स या फिर नर्स इतनी कोऑपरेटिव हैं ताकि जो आपको लेबर के समय में अगर वो आपको स्क्वाटिंग भी करने के लिए अलाउ करती हैं तो ये बेस्ट तरीका होता है जिस समय आपकी जो पुशिंग टाइम है वो कम होती है और जल्दी से जल्दी कम लेबर पेन में ही आपकी डिलीवरी हो पाती है। तो आपको अपनी डॉक्टर से खुल के ज़रूर बात करनी चाहिए कि क्या आपको वो स्क्वाटिंग करने के लिए अलाउ करती हैं, क्योंकि अगर आप अपने बेड के पास भी अगर आप स्क्वाटिंग करते हैं तो ये बेस्ट पोजीशन होता है जल्दी से जल्दी बच्चेदानी का मुंह खुलने का और साथ ही साथ आपकी डिलीवरी काफ़ी आसान से होने का। और पुशिंग करते समय होता क्या है कि आपको बहुत ज़्यादा जिस तरह से अगर आप कॉन्स्टिपेशन का फील करते हैं, आपको स्टूल पास करने में, मोशन पास करने में जितनी तकलीफ होती है उसका आपको 10 गुना आप समझ लीजिए कि इस तरह का पेन होता है। लेकिन आपको धीरे धीरे जो आपकी कॉन्ट्रैक्शंस होते हैं उनकी इंटेंसिटी बढ़ते जाती है। उसके साथ ही साथ जब आपकी डॉक्टर आपको इंस्ट्रक्शन देती हैं कि इस टाइम पे आपको पुश करना है तो वही आपका जो बेस्ट टाइम होता है। उस टाइम पे अगर आप पुश करते हैं तो बेबी का जो सर होता है काफ़ी आसानी से आउट हो जाता है।
रही बात, आपको लेबर के टाइम पे आपकी ब्रीदिंग कंट्रोल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर आपकी ब्रीदिंग कंट्रोल होगी तो उससे आपकी नॉर्मल डिलीवरी काफ़ी आसानी से होगी। और पुश करने का सही तरीका भी यही होता है कि जैसे जैसे आपके कॉन्ट्रैक्शंस आएंगे आपको पुश करना है, लेकिन आपको अपने सांस को काफ़ी ज़्यादा लंबा नहीं खींचना है ऊपर की तरफ, नहीं तो बच्चे का सर ऊपर भी जा सकता है। तो आपको हल्के हल्के छोटे छोटे से ब्रेथ लेने हैं, लेकिन काफ़ी डीप लेने हैं। जैसे कि मुंह से आपको सांस छोड़ना है, नाक से सांस लीजिए या मुंह से सांस लीजिए, लेकिन आपको छोड़ना मुंह से ही है। और छोटे छोटे ड्यूरेशन पे आपको ब्रेथ लेनी है ताकि आपको ऑक्सीजन की कमी नहीं हो और आप आसानी से ये नॉर्मल डिलीवरी को कोप अप कर पाएँ। आशा करती हूँ कि आप सबकी डिलीवरी काफ़ी आसानी से हो जाए। जिनकी भी डिलीवरी नज़दीक होने वाली है, काफ़ी सुखद आसान से डिलीवरी हो जाए, नॉर्मली हो जाए और जच्चा और बच्चा दोनों घर आ जाए। बस इसी दुआ के साथ ये वीडियो एंड करती हूँ और आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा कि आपको 10 दिन पहले, 20 दिन पहले कैसा महसूस होता है। कुछ कुछ ऐसे साइन होते हैं जो कि आपकी डिलीवरी के पहले होते हैं, तो उससे आप समझ पाइएगा कि क्या क्या आपकी नॉर्मल डिलीवरी के प्रोसेस में होता है। Thank you so much for watching Twins My World Care.